वेरी गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। 92.7 बिग एफएम पर स्वागत है आपका। मैं हूं अजय, आपके साथ लेकर बिग चाय शो।
अजय के संग बिग चाय दिन बन जाए।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer. Bollywood के एक डायलॉग से शुरुआत करते हैं, कुछ अनुभव जिंदगी के सीखने की कोशिश करते हैं। और आज का डायलॉग जो मैंने लिया है वो फिल्म गाइड से है, देवानंद साहब का। जो आदमी अपने नसीब को कोसता रहता है उसका नसीब भी उसको कोसने लगता है। मैं बहुत कम परसेंटेज अपनी जिंदगी में नसीब को मानता हूं, क्योंकि जो मैं करता हूं वही मेरा नसीब बनता चला जाता है। सिद्धि जो होती है आपको जो मिलती है वो साहस में बसती है, कोसने में नहीं। अपने काम को, अपनी डेस्टिनी को कभी मत कोसो। विधाता बनना है तो हौसला बढ़ाओ, साहस जुटाओ, हिम्मत बढ़ाओ और तुम्हारी राह पर चलने के लिए ऐसा कर दो कि बाकी लोग भी विवश हो जाएं और अपना नसीब आप खुद लिख सकें।
पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है, पहला पहला प्यार।
गाना हम आपके हैं कौन से आपके पास पहुंच रहा है, सुनते रहिए 92.7 बिग एफएम, धुन बदल के तो देखो।
तो World Radio Day का इंतजार सभी को रहता है। 13 फरवरी को World Radio Day मनाया जाता है और World Radio Day के साथ साथ बहुत सारी यादें रेडियो की आपकी भी जुड़ी होंगी। लेकिन रेडियो का जो स्वरूप है वो समय के साथ बदलता जा रहा है। एफएम की दुनिया आई, रेडियो में पहले सिर्फ खबरों को सुना जाता था, सूचनाओं को सुना जाता था, लेकिन फिर मनोरंजन इस तरीके से एफएम ने कैप्चर किया कि उसके बाद रेडियो से ज़्यादा, एक तरीके से हम बात करें रेडियो के ऊपर खबरों से ज़्यादा संगीत को सुना जाने लगा, मनोरंजन का एक माध्यम माना जाने लगा। तो World Radio Day पर आज खास बातचीत करेंगे अजमेर शहर के मशहूर RJ, RJ AJAY से। अजय, बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में आपका।
Thank thank you so much everybody.
तो World Radio Day आपको बहुत बहुत बधाई हो पहले तो।
आपका भी बहुत सर, आप सबको बहुत बहुत बधाई हो, क्योंकि रेडियो आई थिंक जो डेफिनेशन में मुझे समझ में आता है वो रेडियो एक दोस्त कहलाता है, राइट?
हम्म।
तो जब रेडियो आपका एक दोस्त है तो आप सबको बहुत बहुत बधाई हो, क्योंकि ये आपका दोस्त है तो आपके साथ तो खास हमेशा से।
अच्छा, आज मुझे ये बताओ, World Radio Day है, रेडियो की दुनिया में कैसे कदम रखा आपने?
हाँ हाँ, रेडियो की दुनिया में देखो, मैं एक बहुत प्यारे खूबसूरत शहर अजमेर का निवासी हूँ। यहीं पैदा हुआ, बड़ा हुआ, यहीं मेरी सारी पढ़ाई हुई। और हमारे शहर में ना थोड़ी सी अपॉर्चुनिटीज़ की कमी है।
हम्म।
तो मैं बचपन से कहानियाँ पढ़ने का बड़ा शौकीन था, टीवी देखने का बड़ा शौकीन था, अमिताभ बच्चन बनना चाहता था, हाँ।
हम्म। <laughs>
और माइकल जैक्सन का बहुत बड़ा फ़ैन था। मुझे लगता था कि आ, मैं भी कुछ ऐसा ही करूँगा। बट वो जैसे जैसे बड़े होते गए और पढ़ते चले गए तो ग्रेजुएशन किया, बीएड किया, उसके बाद मैं टीचर बन गया। लेकिन टीचर बनने के बाद वो जो अंदर एक एक्टर था बेसिकली वो कहीं ना कहीं छलांग मारता था और वो अजमेर से बाहर नहीं निकल पाया ड्यू टू सम सर्कमस्टेंसेस।
हम्म। हम्म।
तो जैसे ही अजमेर में एफएम रेडियो शुरू हुआ, मैं इंटरव्यू देने गया एंड I was selected बस।
हम्म। अच्छा, आप टीचर थे, तो टीचर से RJ अजय का सफ़र ये कैसे रहा?
हाँ।
उससे पहले क्या कहीं एंकरिंग करते थे? आपको आपका हुनर किसी ने बताया या खुद नहीं पहचान लिया था आपने?
अम, बताया भी, पहचान भी पता था, क्योंकि मुझे लगता है कि रेडियो जॉकी कभी ट्रेनिंग से नहीं आता, उसे बनाया नहीं जा सकता।
हम्म।
मुझे लगता है ये इनबॉर्न टैलेंट होता है।
हम्म।
जैसे डांस होता है ना, एक डांसर होता है, तो आप उसे कितने भी स्टेप सिखाओगे, अगर उसके अंदर से फीलिंग नहीं आ रही है डांस करने की, तो वो शायद नाच नहीं पाएगा, जैसा कि हम देखते भी हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसे ही अगर आप किसी सिंगर की बात करें जो बहुत अच्छा गाते हैं, अगर उनके अंदर की फीलिंग है तो कुछ बिना ट्रेनिंग के गाते हैं, बिना उन्होंने कोई शिक्षा ग्रहण नहीं की होती है, कुछ नहीं लिया होता है, लेकिन वो बहुत अच्छा गाते हैं।
हम्म।
अगर वो कुछ सीख लेते हैं तो बहुत अच्छा गा पाते हैं।
हम्म।
तो सिमिलरली आपका जो इनबॉर्न टैलेंट होता है वो आपके अंदर होता है, आपके इनसाइड होता है। जैसा कि मैं आपकी बात करूं, आप खबरों की दुनिया से हैं, MTTV India चलाते हैं, और जब आप बात करते हैं, किसी मुद्दे पर बात करते हैं, मुद्दे को छेड़ते हैं, तो आप उसके लिए थोड़ी सी प्रिपरेशन जरूर करते हैं, राइट?
हम्म। मेरी बात कर रहे हैं।
प्रिपरेशन करने के बाद इंस्टेंटली आप किसी से बातें कर रहे हैं, वो क्या जवाब देगा, फिर आपका सवाल क्या होगा, ये सब इनबॉर्न ही है ना आपका, तो वो ये सब इनबॉर्न था।
हम्म।
दूसरा, जब मैं पढ़ाता था तो मुझे लगता था कि मैं बच्चों को कुछ इस तरह से पढ़ाऊं कि बच्चा अगर क्लास से बाहर जाए मेरी, तो वो कभी जाकर के ये ना बोले कि यार इस बंदे ने टाइम वेस्ट कर दिया और ये कुछ नहीं पढ़ाता है।
हम्म।
तो एक अंदर से फीलिंग थी कि हर बच्चा जो मेरी क्लास के अंदर है वो बाहर जाकर के मेरी आ, बुराई ना करे, ये मुझे पसंद नहीं था।
हम्म।
क्योंकि मैं स्कूल में पढ़ता था तो मेरे जो फ्रेंड्स हैं, आज भी स्कूल के फ्रेंड्स हैं, वो कुछ टीचर्स को कभी पसंद नहीं करते थे, क्योंकि उनका ये कहना था कि टीचर पढ़ाता ही नहीं है, वो टाइम वेस्ट करते हैं।
हम्म।
आ, मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन उस समय ऐसा कुछ देखा था हमने, तो वो फीलिंग दिमाग में कहीं आ गई थी कि बच्चों को अगर पढ़ाना है तो बच्चे जब बाहर निकलें तो वो खुश होने चाहिए और उनके लिए पढ़ाने का तरीका इतना खूबसूरत होना चाहिए कि वो उसे ले सकें जो आप पढ़ाना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है एक टीचर में वो पावर होती है कि वो सब कुछ कर सकता है, वो एक्टिंग कर सकता है, वो गा सकता है, ड्रामे कर सकता है, क्योंकि ये एक ऐसा फील्ड है कि बच्चों के साथ आप रह करके बहुत कुछ सीख सकते हैं, सीख जाते हैं।
हम्म।
बस teaching में पढ़ाता था तो बच्चों बच्चे भी कहते थे कि सर आप यहाँ के लिए नहीं बने हो, लेकिन मुझे अच्छा लगता था।
अच्छा अच्छा, पढ़ाते कौन सा सब्जेक्ट थे आप?
एंड मैं मैथ्स पढ़ाता था, मैथमेटिक्स, और मैं मैथमेटिक्स जी।
ओ my God, मैथमेटिक्स से RJ अजय। अच्छा, आ, जब आप इसमें आपने कदम रखा तो इस दौरान क्या पहले से आपको इन सब चीज़ों का अनुभव था, किस तरीके से एंकरिंग करनी है, किस तरीके से आरजे की परफॉर्मेंस देनी है आपको रेडियो पे, किस तरीके से जो आपके लिसनर हैं उनको कौन सी आवाज़ आपकी पसंद आएगी, और आवाज़ क्या आप लोग मॉडरेट करते हैं या वास्तव में आपकी ओरिजिनल आवाज़ ही ऑन एयर जाती है?
हाँ। हाँ हाँ हाँ। नहीं, हम लोग आवाज़ में बहुत सारे मॉड्यूलेशन लेकर आते हैं, कोशिश करते हैं। जो इमोशंस होते हैं, आप रो रहे हैं, हंस रहे हैं, जैसे नौ जो रूप है ना, हास्य रस और व्यंग्य रस है या क्रोध रूप, ये जो नौ रस होते हैं, इन रसों को हमें अपनी लैंग्वेज में, अपनी भाषा में रेडियो पर बोलना पड़ता है कि हम दुखी हैं, हम हंस रहे हैं, या हम खुश हैं, या हमें गुस्सा आ रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो चेहरे से वो बताना बड़ा आसान है एक्टिंग के थ्रू, लेकिन वो आवाज में आपको देना पड़ेगा।
आवाज़ में।
और कुछ लिमिटेशंस भी होती हैं, क्योंकि आप बहुत ज्यादा बोल नहीं सकते रेडियो पर, बोर नहीं कर सकते, आपको समराइज करना पड़ता है, कम शब्दों के अंदर अपनी सारी बातें बोलनी पड़ती हैं।
हम्म।
मैं आपको बता दूं यहां पर कि रेडियो आपका एक फ्रेंड होता है, एक दोस्त होता है, ये मैं रिपीट कर रहा हूं, इसलिए हम ये समझते हैं कि रेडियो के उस पार जो है वो आपका दोस्त बैठा है और रेडियो बीच में है और मैं इस पार बैठा हूं, तो मैं वन टू वन कन्वर्सेशन कर रहा हूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी यहाँ अगर रेडियो है तो मैं आपसे बात कर रहा हूं, मैं रेडियो पर वैसे ही बात करता हूं। तो कुछ मॉड्यूलेशन जरूर होते हैं, वो अच्छे लगते हैं, बट जो आपकी आवाज है वो तो नेचुरल ही रहेगी, वो आवाज आप बना नहीं सकते ना बार बार।
हम्म।
आप, मैं आपसे मिल रहा हूं, अभी आपसे बात कर रहा हूं, ऐसे ही मैं रेडियो पर बोल रहा हूं। लेकिन हाँ, कुछ फीलिंग्स को जाहिर करने के लिए मॉड्यूलेशन बहुत जरूरी होते हैं। एडवर्टाइजमेंट्स बनाने के लिए, जिंगल्स बनाने के लिए मॉड्यूलेशन जरूरी होते हैं आवाज में।
अच्छा, अभी तक का जो सफ़र आपका रहा, रहा 1945-47 से लेकर रेडियो की दुनिया अभी तक, बहुत सारे चेंजेस इस सेक्टर में आते रहे।
हम्म हाँ, राइट,
मोबाइल और डिजिटल की दुनिया बहुत तेज़ी से बढ़ती जा रही है, आरजेस भी इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जाते रहे हैं।
हाँ, राइट,
समय के साथ जो परिवर्तन समाज में होता जा रहा है, ऐसे में रेडियो की उपयोगिता आप कहाँ देखते हैं?
हम्म। देखिए, रेडियो के लिए एक बात कही जाती है कि रेडियो कभी बूढ़ा नहीं होगा,
हम्म।
रेडियो कभी ओल्ड नहीं होगा, वो हमेशा जवान रहता है। रेडियो उस ज़माने का जबकि मेरे दादाजी एक बहुत बड़ा टेबल था, उसके ऊपर सिर्फ एक रेडियो था, वो सुना करते थे, जो मेरे चाचा जी ने बनाया था। इतना बड़ा वॉल का रेडियो होता था, उसका साइज इतना बड़ा था। मैं उस ज़माने से जबकि बहुत छोटा सा था, दादाजी को देखता था, रेडियो उस ज़माने में भी चला करता था। रेडियो हमारे बचपन में भी मैंने सुना जब अमीन सयानी साहब आते थे और ख़बरें आया करती थी। और एक वो ज़माना भी मैंने रेडियो पर दिखाया, देखा है कि हम कमेंट्री सुनते थे, लिटरली इतना मज़ा आता था रेडियो पर कमेंट्री सुनने का, क्योंकि आप देख नहीं पा रहे हैं, आपको वो जो कमेंट्री आ रही है वो।
हम्म हम्म हम्म
फिर उसके बाद एंटरटेनमेंट का ज़माना आया या एफएम का आपने जैसे बोला कदम रखा, आपने बोला एंटरटेनमेंट, लेकिन आज एंटरटेनमेंट से बहुत ज़्यादा रेडियो एक इंफोटेनमेंट है, that is information plus entertainment.
hmm.
Although हम लोग ये समझते हैं कि जब एफएम रेडियो की बात आई तो गाना गाना या सॉन्ग हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और वो होना भी चाहिए, आ, लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड होती गई आज रेडियो में। इंफॉर्मेशन है और
इंफॉर्मेशन के साथ आपने मनोरंजन का मिक्सअप कर दिया, जिससे आदमी बोर बोर ना हो, जिससे आदमी <laughs> रेडियो कभी बूढ़ा नहीं होगा।
दैट इज इंफोटेनमेंट हो गया वो सारा। लेकिन रेडियो कभी बुरा बूढ़ा नहीं होगा।
अच्छा, एक बात और बताइए आप, क्योंकि जब आरजे आप बन गए तो उसके बाद आपके पास बहुत सारे स्टूडेंट्स आए होंगे, आरजे बनने के लिए आए होंगे, तो World Radio Day के ऊपर आप क्या कहेंगे उनके लिए कि रेडियो की दुनिया में कदम कैसे रखें, क्योंकि आते बहुत सारे लोग हैं लेकिन वो मुकाम हासिल नहीं कर पाते जो मुकाम आप लोग हासिल कर चुके हैं।
हम्म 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 हम्म।
वो मुकाम हासिल करने के लिए उनको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी?
नहीं सुशील, मैं आपको बहुत क्लियर बताऊं कि हम अजमेर शहर में अजमेर के लोगों से बात कर, अजमेर हमारा दोस्त है ये समझ करके हम उनसे बात करते हैं। ऐसे ही दिल्ली के जो आरजेज हैं वो दिल्ली को अपना समझ करके बात करते हैं, जोधपुर में जो हैं वो जोधपुर के आरजे उनको अपना समझ के बात करते हैं। तो बेसिकली कुछ आरजे बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं जो ऑल अराउंड सुने जाते हैं, दुनिया में सुने जाते हैं, कुछ देश भर में बहुत पॉपुलर हैं। तो आप कैटेगराइज नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर number one, number two, number three की बात कभी भी नहीं होती। अगर वो फीलिंग आ गई आप में तो आप, मुझे नहीं लगता या कि आप एक you know human रह पाएंगे या एक अच्छे रेडियो जॉकी बन पाएंगे, एक अच्छा दोस्त बन पाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसी कोई बात है नहीं। बाकी जो बच्चे हैं, और मैं एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहूँ, मुझे हर वीक करीबन दो ऐसे मैसेजेस या फ़ोन मिलते हैं या लोगों कि मैं आरजे बनना चाहता हूँ।
हम्म हम्म क्या मैं आरजे बनना है? <laughs>
तो मैंने जैसा पहले बताया मेरे दोस्तों को कि आरजे अपना एक बॉर्न टैलेंट है, आ, ये उस ईश्वर परमात्मा का दिया हुआ एक खूबी है जो आपको दी है, और अगर आपको लगता है कि आप वो कर सकते हैं तो आप वो कर सकते हैं। आ, जब आप करने लग जाते हैं तो कुछ चीज़ें आपको जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप हैं वो लोग सिखा देते हैं, बता देते हैं कैसे करना है और वो आपको समझ में आ जाती है क्योंकि आप उसे ग्रैब कर लेते हैं, आप अपने अंदर उसे बिठा लेते हैं।
हम्म।
लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई रेडियो जॉकी की कोई ट्रेनिंग हो सकती है या उसे बनाया जा सकता है।
हम्म।
वो एक इनबॉर्न टैलेंट है, जहां तक मुझे समझ में आता है।
अच्छा, अब एक बात और बताइए, अगर वर्ल्ड रेडियो डे पे अगर बात करें हम, एजुकेशन ज़्यादा पसंद था आपको या रेडियो ज़्यादा पसंद है?
रेडियो पहला प्यार है नो डाउट, लेकिन बिना एजुकेशन के वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना।
हाँ,
तो जब तक आप शिक्षित नहीं हैं,
एजुकेशन से मेरा मतलब वो टीचिंग वाली जॉब से है, सॉरी हाँ।
अच्छा टीचिंग वाली जॉब पे तो वो दरवाज़ा हमेशा से खुला है, क्योंकि आज भी पढ़ाता हूँ, प्रोफेशनली नहीं पढ़ाता हूँ, लेकिन जब भी मौका मिलता है, कुछ मेरे दोस्त हैं जो कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाते हैं, कुछ ऐसे फ्रेंड्स हैं जिनके स्कूल्स हैं, वहाँ पर जाना, बच्चों से इंटरेक्ट करना, और कुछ स्पेशल अगर आ, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं वो मुझे अभी भी आ, बोलते हैं कि यार ये एक चैप्टर आकर के पढ़ा देना, तो मैं खुशी से जाता हूँ, पढ़ाता हूँ।
हाँ। हम्म।
तो आ, वो तो कब हटेगा नहीं, वो नहीं हटेगा, और रेडियो का प्यार कम कभी होगा नहीं।
<laughs>
मैं दोनों को नहीं तोल सकता, मेरे लिए दोनों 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 बहुत खूबसूरत चीज़ें।
रेडियो का प्यार कभी कम नहीं होगा। RJ अजय आपके दोस्त हैं, इन्होंने जैसा बताया वैसी ही सेम बात RJ अजय सोसाइटी के लिए अभी भी रेडियो के माध्यम से एक एजुकेटर हैं, एक शिक्षक हैं, क्योंकि एफएम के माध्यम से भी समाज को कहीं ना कहीं जागरूक कर रहे हैं, शिक्षित कर रहे हैं। चलिए अब आपको सुनाते हैं अजमेर की एक और RJ, RJ पिया, उनके स्टूडियो चलते हैं।
हेलो हाय, एक नई सुबह लेकर मैं आपकी दोस्त RJ पिया हाजिर हूँ करने गुड मॉर्निंग सलाम लेकर सलाम Ajmer. Good morning Ajmer.
दुनिया वर्ल्ड रेडियो डे मना रही है, उसके साथ साथ कुछ लोग रेडियो की दुनिया को याद भी कर रहे हैं। रेडियो वो जरिया हुआ करता था और है और आगे भी रहेगा जिसने सूचनाओं को संचार क्रांति के माध्यम से ग्रामीण स्तर तक पहुंचाया, लोगों तक पहुंचाया, और आज की तारीख में रेडियो मनोरंजन का सबसे बेहतरीन उत्पाद बन चुका है। एक तरीके से लोग रेडियो के बिना अब संगीत की दुनिया का मज़ा नहीं लेते हैं, और इसीलिए वर्ल्ड रेडियो डे पर हम अजमेर के उन आरजेस से मिल रहे हैं, उनकी कहानियों को जानने की कोशिश कर रहे हैं, आपके लिए लेकर आ रहे हैं, जिससे आपको मालूम पड़े यही वो आरजे हैं जो रेडियो पर आपकी आवाज़ बनते हैं और उनकी आवाज़ को आप वहाँ पर सुनते हैं। इसलिए आज हम आए हैं 94.3 माई एफएम के स्टूडियो में।
काश एडिटिंग से बाल भी अच्छे हो जाते।
आपको लेके चलूँगा, आपको मिलाऊंगा आज RJ पिया से कि RJ पिया का सफ़र पिया से आरजे बनने तक का कैसा रहा। कैसे हैं RJ पिया आप?
हाय, मैं बहुत अच्छी हूँ।
बहुत बढ़िया। ये माई एफएम का स्टूडियो है और आज मैं आपको RJ पिया से मिलाने वाला हूँ, क्योंकि इसकी इनकी आवाज़ को आप रेडियो पे तो खूब सुनते हैं, लेकिन World Radio Day पे आज आपको बताने वाले हैं कि ये सफ़र कैसे शुरू हुआ, यहाँ तक का सफ़र पिया बन पिया से लेके RJ पिया तक का जो सफ़र रहा वो कैसा रहा, कौन-कौन सी चुनौतियाँ हैं जिनका सामना इनको करना पड़ा, क्योंकि हमारे देश में महिलाओं को वैसे भी आगे बढ़ने में बहुत दिक्कतों का सामना एक दौर में करना पड़ा और रेडियो की इंडस्ट्री ऐसी इंडस्ट्री जहाँ चुनौतियाँ बहुत सारी थी और अब और ज़्यादा बढ़ चुकी हैं चुनौतियाँ। तो सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि कभी सोचा था कि एक दिन पिया RJ पिया बनेगी?
कभी नहीं सोचा था। इनफैक्ट मेरे लिए एक ड्रीम कम ट्रू था जब मैं ट्वेल्थ क्लास में थी और मुझे याद है आज भी एक वैकेंसी का मैंने न्यूज़पेपर में देखा था।
हम्म।
रेडियो में बहुत सुनती थी बचपन में और हमेशा वेट करती थी कि ये आरजे अभी ऐसा बोलेगी, फिर मैं उसकी तरफ वैसे ही रिएक्ट करती थी, वैसे ही बात करती थी।
हम्म। अच्छा।
फिर जब ट्वेल्थ क्लास में मैंने देखा तो मैं आई भी थी और मुझे अच्छे से याद है रिसेप्शन पे मैंने पूछा था कि कोई वैकेंसी है, तो उन्होंने मुझे कहा नहीं कोई वैकेंसी नहीं है, स्कूल के बच्चे पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं।
हम्म।
मैं वहाँ से चली गई वापस। एंड then college में आई, उसके बाद में मैं वापस यहाँ पर आई, देन मेरा इंटर्नशिप होना, देन यहाँ पर सिलेक्ट होना, तो मतलब वहीं तक ही वो ड्रीम ख़त्म नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
एक्चुअली शुरुआत ही वहीं से हुई थी बहुत सारी चीज़ों की।
हम्म। अच्छा।
उस वक्त में अगर आप मुझे देखोगे तो डेफिनेटली बोलोगे ये झल्ली है, ये पता नहीं कौन से गांव की झल्ली आई है।
<laughs> हाँ।
बट नाउ अभी जो एक होता है कि आपने खुद को बहुत अलग तरीके से चेंज किया, काफ़ी कुछ चैलेंजेस होते हैं लाइफ में जो आपको देखने पड़ते हैं।
हाँ। हाँ।
फैमिली सपोर्ट मुझे कभी भी नहीं था बैकग्राउंड, क्योंकि बैकग्राउंड में कभी कोई रेडियो से रिलेटेड कोई चीज़ थी नहीं, तो उन्हें भी लगता था कि क्या फालतू चीज़ है ये, ऐसा कैसे हो सकता है, ये हमारी हमारे कल्चर की बेटियां ये काम नहीं करती हैं, ये नहीं होता है बेटा, ये गलत चीज़ है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
सिंगिंग का मेरा क्लासिकल रहा है इलेवेंथ से और कॉलेज उसके बाद में।
अच्छा। हम्म।
फिर मुझे लगा कि नहीं यार, मुझे तो निकलना है यहाँ से, मतलब मेरे शहर पुष्कर से मुझे निकलना है और मुझे कुछ करना है अपनी लाइफ में।
हम्म। हम्म।
देन जब एक चीज़ रियलाइज़ हुई कि जब आप कोई चीज़ डिसाइड कर लेते हो अपने लाइफ में तो आपको कोई भी चुनौती, कोई भी परेशानी कभी नहीं रोक सकती है।
रोक नहीं सकती। हम्म।
सो, अभी मैं जब से दौड़ना शुरू हुई, मैं अभी दौड़ ही रही हूँ।
अच्छा, तब से जब से दौड़ना शुरू हुई है RJ पिया तब से दौड़ ही रही हैं। अच्छा, मुझे एक चीज़ बताइए, आपने बताया कि हमने अखबार में एक ऐड देखा और उसके ज़रिए आप आई। क्या आरजे बनने के लिए वॉइस होना बहुत ज़रूरी है क्या?
हम्म हम्म।
वॉइस अच्छी होना बहुत ज़रूरी है या नहीं है? क्या इन सब जो इक्विपमेंट्स आपके सामने इस वक्त हैं इनके बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है क्या? तब आपको थी क्या? कैसे इंटर्नशिप में ये सब कुछ सीखा या अ, सोच लिया था कि जो भी दिक्कतें होंगी वो हमको पूरी करनी ही करनी है, सीखना ही पड़ेगा? कैसा रहा ये सफ़र?
एक्चुअली जो आप कह रहे हैं कि हमें सीखना, मेरी आवाज़ मुझे बहुत बुरी लगती थी।
<laughs>
अगर मैं अपने पुराने ऑडियोज़ निकाल करके सुनूँ, मैं एक छोटा-सा स्पाइस का फ़ोन हुआ करता था, उसमें मैं अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करती थी और सुनती थी।
हम्म।
तब मैं अपनी आवाज़ को अब जब सुनती हूँ ना, तो मुझे ऐसा लगता है ये बहुत गंदी आवाज़ है, ये पता नहीं किसकी आवाज़ है।
हाँ।
सो ये धीरे-धीरे, धीरे-धीरे आप सीखते हो। कोई भी माँ के पेट से सीखा सिखाया कभी भी नहीं आता है, आप बाद में ही परफेक्ट होते हो, इनफैक्ट परफेक्ट भी नहीं कहलाते हैं इंसान, वो सीखता ही रहता है हमेशा।
हम्म। हम्म।
तो ये आप जब इंटर्नशिप करते हो, अगर आपने डिसाइड कर लिया कि आपको इसी फील्ड में करियर बनाना है, तो इंटर्नशिप के दौरान काफ़ी चीज़ें सिखाई जाती हैं, इक्विपमेंट्स के बारे में सिखाया जाता है, साथ ही साथ आपको और भी चीज़ों के लिए ग्रूम किया जाता है।
हम्म।
तो ये स्टेप बाय स्टेप अपने आप हो जाता है। लाइक कभी भी आवाज़ के ऊपर कि मेरी आवाज़ ख़राब है तो आवाज़ को नरिश भी किया जा सकता है, आवाज़ को अच्छा भी बनाया जा सकता है, ये सब अपने हाथ में होता है।
हम्म। हम्म। सब कुछ अपने ही हाथ में होता है। कितनी अच्छी बात की RJ पिया ने। अच्छा मुझे एक चीज़ बताइए, जब आप यहाँ पर आई, किसी ने मना तो किया होगा, बोले क्या आरजे बनने के लिए निकल रही है, किसी ने कहा होगा घर में से, किसी ने सपोर्ट किया या किसी ने मना कुछ तो कहा होगा?
हम्म। पापा अ, मेरे जो थे कि बेटा ये क्या है, ये सब चीज़ें नहीं चलती है हमारे घर में, तुम गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करो, तुम ये स्टडी करो, दैट्स इट.
हम्म।
स्टडी में मेरा शुरू से कोई इंटरेस्ट नहीं था, वो खुदा के भगवान के दया से मैं पास हो जाती थी बस। बट पापा का थोड़ा सा ऐसा था नहीं ये सब चीज़ें नहीं करनी है।
हम्म।
बट जब मेरा सिलेक्शन हुआ तो मैं घर मिठाई लेकर गई थी, तो मैंने पापा को कहा कि पापा मैं आरजे बन गई हूँ, आप मुझे ना रेडियो पे सुनोगे अब।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पापा बोलते थे फालतू बातें करती है ये रोज़ की, यही तो कह के जाती है रेडियो में जा रही हूँ, रेडियो में जा रही हूँ, कौन सा रेडियो। जब उन्होंने मुझे पहली बार सुना था तो मेरे पापा लिटरली रोने लग गए थे और पापा ने मुझे उस टाइम पे कहा कि तूने जो कहा था तूने वो कर दिखाया, और अब मेरे बाद में बाकी लोगों के रास्ते खुल गए, लाइक मेरे सिबलिंग्स हो गए, मेरे कजिन्स हो गए, उनके लिए रास्ते खुलते गए कि नहीं यार उसने कुछ ना कुछ किया है तो they will definitely do in their life.
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
So कोई बाद में उनके लिए टेंशन नहीं रही। तो मेरे लिए पापा ने एक जहाँ सपोर्ट नहीं करा तो बाद में उन्होंने मुझे बहुत अच्छे से सपोर्ट किया। Still they always support me,
आज की तारीख में मान रहे हैं कि हाँ भाई हमारी बेटी ने बहुत अच्छा काम कर लिया जो उसने सोचा।
they they फील प्राउड कि नहीं मेरी बेटी ने कुछ कर दिखाया है।
<laughs> अच्छा और
क्योंकि जनरली हमारे यहाँ बेटियों को इतना सपोर्ट नहीं किया जाता है, वो स्कूल से घर, घर से स्कूल, देन कॉलेज, उनकी शादी करवा दी जाती है, वो उनकी लाइफ वहीं ख़त्म हो जाती है।
हाँ। हम्म। हम्म।
बट डिसाइड करो कुछ करना है तो आपको सब कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा।
इच्छा शक्ति इंसान के मन में ज़रूर होनी चाहिए, तो मुझे लगता है कि वो कुछ भी कर सकता है।
बहुत, हाँ। हम्म, हम्म।
अच्छा, आरजे की इंडस्ट्री में आप आ गई हैं, आपने देखा इस इंडस्ट्री में महिलाओं के लिए क्या चुनौतीपूर्ण रास्ता है क्या? और जब आप आई तब से लेके अभी तक के सफ़र में क्या चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ा था?
देखिए चुनौतियाँ तो ज़िंदगी में सब जगह होती हैं, आपको देखना है कि किस चुनौती को आपको कैसे फेस करना है।
हम्म।
रही बात महिलाओं की, तो मुझे जहाँ तक लगता है कि इंडस्ट्री चाहे कैसी भी हो, कोई भी हो, महिला और पुरुष दोनों के लिए मैंने जो महसूस किया है सेम नहीं होती, दोनों तरफ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चीज़ें होती हैं। बट अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि नहीं ये चीज़ ऐसे नहीं ऐसे होगी, क्योंकि आपके भी कुछ ना कुछ इच्छाएँ होती हैं, आपको भी आपकी लाइफ में कुछ अचीव करना होता है।
हम्म।
तो जो मेल जो डोमिनेश डोमिने डोमिनेट किया जाता है, तो वो तो आई थिंक सभी जगह पे है, हर फील्ड में है। बट रेडियो इंडस्ट्री में जब आप अपने पैशन को फॉलो करते हो, मैंने अपने पैशन को फॉलो किया है तो मुझे कोई चुनौती नहीं रोक पाई। मैं अपने पैशन को फॉलो कर रही हूँ, दैट्स इट.
हम्म। <laughs> अच्छा आप बताओ, अब आपको रेडियो से ज़्यादा प्यार है कि अपनी आवाज़ से ज़्यादा प्यार है?
मुझे रेडियो से सबसे ज़्यादा प्यार है क्योंकि रेडियो ने ही मेरी आवाज़ को पहुँचाया है लोगों तक।
लोगों तक आपकी आवाज़ को पहुँचाया।
हम्म।
अच्छा अब एक बात बताइए, क्योंकि तकनीक जो है वो समय के साथ बदलती जा रही है।
हम्म।
रेडियो एक दौर हुआ करता था कि लोग चौपाल पर बैठ के सुना करते थे।
हम्म हम्म।
आज की तारीख में मोबाइल इंडस्ट्री के ऊपर रेडियो पहुंच चुका है। भविष्य क्या दिख रही है रेडियो का?
जहाँ तक अभी मैं देखती हूँ कि एक एक रेडियो सेट हुआ करता था, उसमें हमारे घर में सुबह से लेकर वो जब तक बंद नहीं होता था तब तक वो चल रहा होता था रेडियो। बट अभी का जो दौर है वो बहुत चेंज हो गया है। हम लोग ड्राइविंग टाइम में रेडियो सुनते हैं, उसके अलावा हम लोग जब भी बच्चे हो गए या कोई भी लाइक फैमिलीज में जैसे बच्चे होते हैं, स्कूल वाले बच्चे होते हैं, तो वो मम्मी के फ़ोन में या उसमें सुन लिया, क्योंकि हम लोग तो ऐसा ही करते थे, हम हमारे टाइम में मोबाइल में आ गया था रेडियो।
हम्म। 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 हम्म।
और मैंने रियलाइज़ किया है कि लोग ऐसा नहीं है कि नहीं सुन रहे हैं, लोग सुन तो रहे हैं।
हम्म।
हॉस्टल में अगर आप जाके देखोगे तो क्या होता है उनके पास में मोबाइल फ़ोन्स होते हैं वो, और उनके पास में कुछ और एंटरटेनमेंट नहीं होता है, तो वो लोग रेडियो सुनते हैं।
हम्म। हम्म।
इसके साथ ही रेडियो ने एक और कदम आगे बढ़ाया है डिजिटल की तरफ जाने का।
हम्म।
तो डिजिटल पर भी रेडियो बहुत अच्छा कर रहा है, जैसे माई एफएम है, तो मैं काफ़ी टाइम से माई एफएम के साथ जुड़ी हुई हूँ, तो माई एफएम काफ़ी कुछ कर रहा है अपने आरजेस को लेके, रेडियो को प्लेट अच्छा एक, एक प्लेटफॉर्म दे रहा है आरजेस को भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरे हिसाब से रेडियो अभी काफ़ी कुछ ग्रोथ करने वाला है, अभी बहुत कुछ है रेडियो के पास में करने को।
काफ़ी कुछ
सो फ्यूचर बहुत ब्राइट है रेडियो का।
फ्यूचर बहुत ब्राइट है रेडियो इंडस्ट्री के अंदर। अच्छा अब एक बात बताइए, मुझे याद आ रहा है कि जब मैं कॉलेज के टाइम में हुआ करता था तो मेरे बहुत सारे दोस्त हैं ऐसा कहते थे कि यार एक बार बस आरजे मेरा नाम कह दे, मेरे को विश कर दे, मेरे मित्र को बर्थडे विश कर दे। अभी भी वो दौर बना हुआ है, अभी भी लोग कहते हैं क्या आपको कि प्लीज़ वो विशेस कह दीजिए, ऐसा कुछ अभी भी होता है क्या?
हम्म। हम्म हम्म जैसे हम लोग गानों की रिक्वेस्ट होती है, एक बार मैम आप हमारा नाम सुन लीजिए, हमारा नाम ज़रूर बोल दीजिएगा।
हम्म।
या बर्थडे विश के लिए भी हमारे जब सेगमेंट चलते हैं तो वो लोग विश करवाते हैं कि इसका बर्थडे है, आप नाम ले लीजिएगा बस और कुछ नहीं।
हाँ। हाँ।
इवन हमारे टाइम में भी, अपने टाइम में भी होता ही था, जब रेडियो पर किसी का नाम आता था तो वो पूरे पड़ोसियों को बोल देता था कि आज मेरा रेडियो पे नाम आएगा, आज मेरा रेडियो पे नाम आएगा।
हाँ। हाँ। <laughs> हाँ।
तो वो चीज़ तो है, स्टिल है, क्योंकि सबको अपना नाम सुनना है, तो वो दस लोगों को बोलेगा, वो उनको बोलेंगे कि अच्छा अरे अपने शर्मा जी है ना, उनका नाम आने वाला है रेडियो पे, तो वो वाली चीज़ भी होती है।
अभी भी लोगों को इंतज़ार तो रहता है कि रेडियो के ऊपर उनका नाम ज़रूर आए। अच्छा एक चीज़ और, क्योंकि अजमेर में शायद मेरे हिसाब से आप ही एक लड़की हैं जो इस समय आरजे हैं।
हम्म हम्म।
क्या कहना चाहेंगी लड़कियों को इस सेक्टर में आने के लिए?
आ, मैं तो एक ही चीज़ बोलना चाहूँगी, क्या होता है कि लड़कियों को पहले ऐसा लगता है ये बाहर की जो दुनिया दिखती है, wow it's such a beautiful life, Instagram पे पिक्चर्स, वीडियो सब कुछ दिखता है, बट इसके पीछे आपका हार्ड वर्क भी होता है, आपको काम भी करना पड़ता है, आपको मेहनत करनी पड़ती है खुद को ग्रूम करने के लिए, अपने काम को नरिश करने के लिए आपको पूरी तरह से अपडेट रहना पड़ेगा।
हम्म।
वर्ल्ड में क्या चल रहा है, आजकल बच्चों को ये नहीं पता होता कि अच्छा मैं अगर आज किसी से पूछ लूँ जीएसटी क्या है तो कोई बता नहीं पाएगा, जीडीपी ग्रोथ हमारे इंडिया की क्या है क्या नहीं है वो कोई नहीं बता पाएगा।
हम्म।
सो, जो जनरल नॉलेज है या करंट अफेयर्स हैं उसके बारे में भी नॉलेज रखें। लड़कियाँ लड़के सबको ट्राई करना चाहिए अपनी लाइफ में। अगर उनका पैशन है, लड़कियों का है और उनको लगता है कि कुछ फैमिली इश्यूज हैं या कुछ भी चीज़ हैं, तो भी आपको वो साइड में रखना पड़ेगा। कहते हैं ना आपको कुछ करना है तो ये सब ताक में रख दो, वो वाली चीज़ है।
हम्म, हम्म।
हर फील्ड का एक ही चीज़ है। रेडियो का स्पेशली ये है कि आपको पैशनेट होना है, क्योंकि रेडियो में अगर आप घुस गए हैं तो आपको इसी पे फोकस करके चलना है, आपको वर्ल्ड के बारे में नॉलेज होना ज़रूरी है, वो सारी चीज़।
हम्म। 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 रेडियो के लिए अगर एक आखिरी लाइन कुछ आप कहना चाहते हैं कि रेडियो, क्योंकि आपने कहा कि रेडियो ही आपका पहला प्यार हो गया एक तरीके से, आवाज़ और रेडियो में अगर बात करें तो रेडियो के लिए World Radio Day पे आप क्या कहेंगे?
हम्म। World Radio Day पे मैं एक ही चीज़ कहूँगी जो मैं अपने सारे लिसनर्स से बोलती हूँ, लाइफ में चैलेंजेस, प्रॉब्लम्स सबकी लाइफ में आती है, सबकी लाइफ में, मेरी भी होंगी, आपकी भी होंगी, हम सबकी लाइफ में होंगी। एक मेरा जो मंत्रा है वो है मेरी five inch smile. I always follow it, क्योंकि जब आप परेशान होते हो तो आप एक बार मिरर में खुद को देखो और एक बार मुस्कुरा दो खुद को देख करके, एक पल के लिए ना आप अपनी सारी परेशानियां भूल जाओगे।
हम्म। हम्म।
तो मैं World Radio Day पे सबको यही कहना चाहूँगी कि सब कुछ भूल कर एक मिनट का टाइम आप खुद को दो, मिरर के सामने खड़े हो जाओ। मेरे सामने ये मिरर है <laughs> जब भी मुझे कभी लगता है तो I always like look into this mirror कि नहीं यार, everything is good in life and everything.
हम्म।
So वो सब कुछ आपका सॉर्ट आउट हो जाता है। सो बेसिकली फॉलो करो, अपने अपनी चीज़ों को फॉलो करो और मुस्कुराते रहो। लाइफ में हज़ार परेशानियां सबके होती हैं, वो सब क्लियर हो जाएंगी।
चलिए, अ, ज़िंदगी में परेशानियां आती रहेंगी, बस मुस्कुराते रहिए। चलिए अब आपको बताते हैं कि रेडियो का सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और अब तक रेडियो कहाँ तक पहुँच गया है।
गुरुवार को एक खास दिन था। ये दिन उन लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जिन्हें रेडियो से बहुत प्यार है, क्योंकि पीढ़ियां बदल जाती है पर यादों की चमक बरकरार रहती है और ये यादें हैं रेडियो के सुनहरे दिनों की। तेरह फरवरी का दिन World Radio Day के नाम से जाना जाता है और भारत में जब भी रेडियो की बात होती है तो सबसे पहले नाम आता है ऑल इंडिया रेडियो का। और याद आती है ऑल इंडिया रेडियो की वो मधुर धुन जिसके बिना कभी हमारी सुबह की शुरुआत नहीं हुआ करती थी, जो सुबह की पहली किरण के साथ रेडियो पर बजती थी और जिसकी वो धुन खास थी, उतनी ही खास है उसकी कहानी। आपको पता है कि आखिर कहां से आई वो धुन और किसने बनाई वो धुन?
हिटलर के नरसंहार से उस धुन का क्या नाता है? नहीं तो चलिए आज हम इन सवालों का जवाब आपको बताते हैं। दरअसल जर्मनी में हिटलर द्वारा किए गए यहूदियों के नरसंहार से इस कहानी की शुरुआत होती है। एक यहूदी शरणार्थी ने ही ऑल इंडिया रेडियो की मशहूर धुन बनाई थी। उनका नाम था वॉल्टर कॉफमैन और ये, ये राग जिस राग पर यह आधारित है वो है शिवरांगी। तंबूरे के पीछे लयबद्ध वॉलनी वॉयलिन के स्वर आज भी ब्लैक एंड व्हाइट जमाने की यादें ताज़ा कर देते हैं। वॉल्टर कॉफमैन का जन्म 1907 में कार्ल्सबर्ग में हुआ और उनके पिता का नाम था जूलियस कॉफमैन, जो एक यहूदी थे, लेकिन उनकी जो माता थी वो यहूदी नहीं थी। उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन किया था। चेक बॉर्डर पर वॉल्टर के पिता की मौत नाजियों से खुद के बचाव करते हुए हो गई थी और ये वो दौर था जब यहूदियों पर नाजियों का राज था। साल 1934 में हिटलर ने प्राग पर आक्रमण किया। उस वक्त वॉल्टर कॉफमैन की उम्र थी 27 साल। हिटलर द्वारा आक्रमण किए जाने के कारण कॉफमैन शरणार्थी बनकर भारत आ गए और यहाँ मुंबई में उन्होंने शरण ली। भारत में शरणार्थी बनकर आए वॉल्टर की योजना यहाँ यानी भारत में बसने की कतई नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपने जीवन के 14 साल भारत में ही बिताए। वहीं वॉल्टर की संगीत में रुचि होने के कारण वे एक प्रसिद्ध संगीतकार बने और इसलिए उन्होंने इसी क्षेत्र में आगे बढ़ने के बारे में सोचा। भारत आने के कुछ महीने बाद ही उन्होंने बॉम्बे चैम्बर म्यूजिक सोसाइटी बनाई, जो हर गुरुवार वेलिंगटन जिमखाने में कार्यक्रम पेश करती थी। भारत में उन्होंने अपने परिवार को कई खत लिखे। उन खतों से पता चलता है कि वे बॉम्बे में वार्डन रोड के पास महालक्ष्मी मंदिर के पास एक दो मंजिला घर में रहते थे, जिसका नाम था रीवा हाउस। साल 1936 से 1946 तक वॉल्टर ने आकाशवाणी में संगीतकार के तौर पर काम किया और महली मेहता जो ऑर्केस्ट्रा के संचालक थे उनके साथ मिलकर उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो के लिए वो सिग्नेचर धुन तैयार की जो लोगों में काफ़ी लोकप्रिय हुई और आज भी करोड़ों लोगों की यादों में बसी हुई है। वैसे 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस के रूप में मनाने की घोषणा यूनेस्को के 36वें सत्र में की गई थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने और औपचारिक रूप से 14 जनवरी 2013 को यूनेस्को के विश्व रेडियो दिवस की घोषणा का समर्थन किया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा के सड़सठवें सत्र में 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस के रूप में घोषित करने के लिए एक संकल्प पत्र अपनाया गया और इसी प्रकार 13 फरवरी को हर साल विश्व रेडियो दिवस मनाया जाने लगा। विश्व रेडियो दिवस 2020 का विषय है रेडियो और विविधता। इस बात का थीम विविधता और बहुभाषावाद पर केंद्रित है। इसमें कोई संदेह नहीं कि रेडियो सबसे सुलभ मीडिया है। इसे दुनिया की किसी भी जगह सुना जा सकता है। जो लोग सही से पढ़ना लिखना नहीं जानते रेडियो के जरिए जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।